दोस्तों, बहुत सारे Samsung Galaxy Tab A8 users ने हमें ऐसा कंप्लेन किया है, उनका जो टैब है उसका स्क्रीन पूरी तरह से ब्लैक हो चुके हैं या फिर वो बिल्कुल भी टर्न ऑन नहीं हो रहा है। वो चाहे कितना भी कोशिश कर ले, वो उसे टर्न ऑन नहीं कर पाते हैं। और कुछ लोगों ने ऐसा भी बताया है, वो boot loop यानी कि Samsung Logo पे ही स्टक होके रखे हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको इन तीनों प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशंस बताने वाले हैं। तो जो लोग कहते हैं उनके Samsung Galaxy Tab A8 का स्क्रीन पूरी तरह से ब्लैक होके रखे हैं, वो दो वजह से हो सकते हैं। एक हो सकते हैं उनके टैब के बैटरी पूरी तरह से ड्रेन हो चुके हैं, और दूसरा वजह ऐसा हो सकता है कि उनके Galaxy Tab A8 turn on है, लेकिन उनका जो स्क्रीन है वो स्लीप मोड पे जा चुके हैं। तो इन दोनों Problem को फिक्स करने के लिए सबसे पहले ही आपको जो करना है, टैब को चार्जर के साथ कनेक्ट कर लेना है। अगर ये बैटरी ड्रेनिंग इशू की वजह से हो रही थी तो आपको ये स्क्रीन पे साफ-साफ दिखाई देंगे। ऐसा है तो आप उसे कुछ देर तक चार्ज पे रखिए और उसके बाद उसे टर्न ऑन करने की कोशिश करिए। और जिन लोगों की स्क्रीन स्लीप मोड पे जाके रखे हैं, आपको जो करना है, चार्जर के साथ दो तीन बार कनेक्ट और डिसकनेक्ट करते रहना है। ये करने से आपके टैब के जो स्क्रीन है वो वेक हो जाएंगे। और जिन लोगों का Problem ऐसा है कि उनके Galaxy Tab A8 boot loop यानी कि Samsung Logo पर स्टक हुए हैं, उन्हें जो करना है, सबसे पहले ही आपको एक बार आपके टैब को फोर्स रीस्टार्ट करने की कोशिश करना है। फोर्स रीस्टार्ट करने के लिए आपको जो करना है, टैब के जो पावर बटन है वो और वॉल्यूम डाउन बटन एक साथ टैप करके होल्ड करके रखना है जब तक कि आपको सैमसंग की लोगो ना दिखाई दे। और फोर्स रीस्टार्ट करने के बाद भी अगर ये अभी भी Samsung Logo पे स्टक होके रखे हैं तो आपको जो करना है, इसे रिकवरी मोड पे लेना है और उसके बाद फैक्ट्री रीसेट कर देना है। फैक्ट्री रीसेट करने से पहले आपको ये जान के रखना है, ये करने से आपके टैब A8 से जितने सारे डेटा है आपके वो सारे इरेज हो जाएंगे। रिकवरी मोड पे जाने के लिए आपको जो करना है, पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को एक साथ टैप करके होल्ड करके रखना है। जब आपको सैमसंग के लोगो दिख जाएंगे उस वक्त आपको पावर बटन को छोड़ देना है और वॉल्यूम अप बटन पे टैप करके होल्ड करके रखना है जब तक कि ये रिकवरी मोड पे ना चला जाए। तो आप लोग देख सकते हैं हम यहाँ पे रिकवरी मोड पे एंटर कर चुके हैं। अब हमें यहाँ पे वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन की मदद से ऊपर नीचे जाना है। अब हमें यहाँ से चूज़ करना है वाइप डेटा और फैक्ट्री रीसेट। ये सिलेक्ट करने के बाद हमें पावर बटन पे टैप करके उसे ओके करना है। वॉल्यूम डाउन बटन की मदद से हम नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट जो ऑप्शन चूज़ करेंगे। अब हम फिर से पावर बटन पे टैप करके इसे कंफर्म कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डेटा वाइपिंग शुरू हो चुके हैं, मतलब कि ये यहाँ पे जितने सारे डेटा है वो इरेज होना शुरू हो गए हैं।
तो हमारे यहाँ पे डेटा वाइप कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें जो करना है, पावर बटन के मदद से रिबूट सिस्टम नाउ को सिलेक्ट करके इसे ओके करके हमारे जो टैब है उसे रीस्टार्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे Samsung Galaxy Tab A8 turn on हो चुके हैं। तो आप भी हमारे दिखाए हुए सोल्यूशन को फॉलो करके आपके Samsung Galaxy A8 tab पे टर्न ऑन ना होने जैसे Problem या फिर Samsung Logo पे स्टक होने जैसे Problem सॉल्व कर सकते हैं। आशा करते हैं हमारे ये वीडियो आपको अच्छे लगे होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अलविदा।